कौन कहता है कि आसमान में सुराख नहीं होता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। दुष्यंत कुमार की लिखी गई इस कविता के आशय को चरितार्थ किया है पैरा आर्म रेसलर सूर्य प्रताप शर्मा ने, जिन्होंने अपनी दिव्यांगता को कभी अपनी कामयाबी के आड़े नहीं आने दिया। एक बार फिर सूर्य प्रताप शर्मा ने मलेशिया के कुआलालंपुर में आयोजित IFA world arms wrestling championship 2023 में मेडल जीतकर तिरंगा लहरा दिया है। जी हाँ, नमस्कार, आप देख रहे हैं AajKiKhabar, मैं हूं आपके साथ रागिनी सिंह राठौर। मलेशिया की राजधानी के कुआलालंपुर में 25 सितंबर से 1 अक्टूबर तक IFA वर्ल्ड आर्म्स रेसलिंग championship का आयोजन किया गया। इस चैंपियनशिप में 70 देशों ने हिस्सा लिया, जिसमें सूर्य प्रताप ने 86 किलोग्राम भार वर्ग में दाएं और बाएं हाथ की स्पर्धाओं में गोल्ड मेडल जीतकर भारत का नाम रोशन किया। सूर्य प्रताप ने जिन देशों को खिलाड़ियों को हराया वो अमेरिका, पोलैंड, जापान, रसिया और जर्मनी के खिलाड़ी थे, जिसको मात देते हुए देश के नाम कई मेडल सूर्य प्रताप ने अपने नाम किए, जिसका श्रेय सूर्य प्रताप ने अपनी टीम के मैनेजर ओ ऊजी, टीम की प्रेसिडेंट रानी सहगल, टीम के सेक्रेटरी विमल और सभी टीम मेंबर्स को दिया। सूर्य प्रताप ने चैंपियनशिप में स्वर्ण और रजत पदक जीतकर अपने देश को एक बार फिर गौरवान्वित किया है और देश का मान बढ़ाया है।
तेरह साल से आर्म रेसलिंग कर रहा हूँ और लगातार वर्ल्ड के लिए रिप्रेजेंट कर रहा हूँ और एक नया हर साल अनुभव मिलता है वर्ल्ड के प्लेयरों का, जो एक नए तरीके से आते हैं और नए उमंग छोड़कर फिर नेक्स्ट ईयर के लिए चले जाते हैं उस प्रिपरेशन करने के लिए, नए बार चैंपियन बनने के लिए। वैसे तो इस बार जो भी पैरा प्लेयर, स्पेशल प्लेयर थे, गजब माशाअल्लाह lalantop हड्डी तोड़ परफॉर्मेंस दिए और गोल्ड, ब्रॉन्ज, सिल्वर जोड़ कर जीत कर अपने इंडिया देश का नाम रोशन किए हैं। और इस पे और मैं क्या कहूँ, क्योंकि हमारा देश महान है और महान में ऐसे महान प्लेयर निकलते हैं जो पूरे वर्ल्ड में एक चर्चा का विषय, एक चैंपियन के रूप में।
मेरा भारत महान और देश का मान एक बार फिर से सूर्य प्रताप ने बढ़ाया है। आपको बता दें कि सूर्य प्रताप शर्मा मूल रूप से देवरिया के रहने वाले हैं और जन्म से ही दिव्यांग हैं। इसके बाद भी उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और अपने सपनों को पूरा किया। आज वो जिस मकाम पर है, यहाँ पर हर कोई इस स्थिति में नहीं पहुंच पाता है। सूर्य प्रताप शर्मा को इनकी उपलब्धियों के लिए पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद सम्मानित भी कर चुके हैं। सूर्य प्रताप शर्मा तेरह सालों से पैरा आर्म रेसलिंग कर रहे हैं और उनका ये जज्बा दिन ब दिन निखर कर सामने आ रहा है। सूर्य प्रताप शर्मा पैरा आर्म रेसलिंग में पहली बार 2013 में मेडल जीता था, फिर 2014 में और फिर ये सिलसिला लगातार जारी रहा। 2015 में सूर्य प्रताप शर्मा ने बुल्गारिया में मेडल जीतकर देश का नाम रोशन किया और 2017 में विश्व विजेता बन गए। 2019 में सूर्य प्रताप शर्मा को सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी पुरस्कार से सम्मानित किया गया और एक बार फिर स्वर्ण और रजत पदक जीतकर पैरा आर्म रेसलर ने देश का नाम रोशन किया है। किसी ने खूब ही कहा है कि हौसला हो तो उड़ानों में मजा आता है, जिसका जीता जागता उदाहरण सूर्य प्रताप शर्मा है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए AajKiKhabar.